होपफुली आप सभी को मेरी आवाज़ क्लियर होगी। मैं varun awasthi आप सभी का जीएस गुरु Unacademy Live पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेकर आया हूं। आप सभी को काफी कंफ्यूजन रहता है कि पुलिस की रैंक, बैचेस और स्टार्स के बीच में बड़ा ही कंफ्यूजन रहता है। तो सारा कंफ्यूजन इस छोटे से वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे। यहां पर मेरा यह वादा है आपसे कि अगले 10 मिनट में आपको पुलिस की किसी भी रैंक और बैजेस में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा। साथ में आपको इतना ही नहीं, बैजेस के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, साथ में व्हीकल्स में भी आपको बताऊंगा कि किस पोस्ट में कौन सा व्हीकल मिलता है, और इसके साथ ही आपको स्टार्स का भी क्या कॉन्सेप्ट है। ये स्टार्स बेसिकली ये स्टार अलग है और ये स्टार अलग है, ठीक है। तो इन दोनों का कंसेप्ट आपको अलग से बताऊंगा। तो सबसे पहले आप सभी को बता दूं, अनअकैडमी पर किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए आप यूज कर सकते हो, ये मेरा रेफरल कोड है वरुण ट्रिपल सेवन। इसका यूज करके आप कोई भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो और 10% डिस्काउंट आपको अनअकैडमी पर मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, और हम लोग छोटी रैंक से लेकर सबसे बड़ी रैंक तक पहुंचेंगे, ठीक है। सो सबसे छोटी रैंक की अगर हम बात करें तो सबसे छोटी रैंक कहलाती है कांस्टेबल। गाइस अगर कांस्टेबल की बात करें तो यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आप इधर देखो, ये जो आपके तीन बैजेस हैं, ये तीन बैजेस आपके कांस्टेबल के डिफाइन किए गए हैं, लेकिन इनमें से जो सबसे छोटी पोस्ट होती है ये होती है कांस्टेबल। तो ये आपके सामने कांस्टेबल की पिक्चर है, आप देख रहे हो कांस्टेबल पे ये वाला बैज होता है जिसपे कुछ भी स्ट्रिप नहीं होगी। लाइक आप देख रहे हो यहां पर कोई भी स्ट्रिप नहीं है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ राज्य का नाम यहां पर लिखा होगा। अगर मुंबई पुलिस है तो मुंबई पुलिस लिखा होगा, उत्तर प्रदेश पुलिस है तो उत्तर प्रदेश पुलिस लिखा होगा। अब देखो यहां पर भी एक चीज आपको बता दूं, जो मुंबई पुलिस है, केवल महाराष्ट्र की जो पुलिस है वो महाराष्ट्र पुलिस ही यहां पर इस तरीके की कैप पहनती है। बाकी जितने भी कांस्टेबल होंगे हर राज्य के, वो सारे कांस्टेबल गोल वाली टोपी पहनेंगे। तो गोल वाली टोपी और महाराष्ट्र का कंसेप्ट अलग है। महाराष्ट्र का कंसेप्ट कुछ चीजों में बिल्कुल डिफरेंट है, वो मैं आपको बताऊंगा, एक जगह नहीं कई जगह है ये डिफरेंट कंसेप्ट। तो मैंने आपको क्या बताया कि कांस्टेबल में आपको ध्यान रखना है कोई स्टार नहीं है, केवल यहां पर स्टेट का नाम है। और अगर महाराष्ट्र का कांस्टेबल होगा तो इस तरीके की गांधी जी वाली टोपी पहनेगा, सुभाष चंद्र बोस वाली टोपी पहनेगा, और अदरवाइज अनदर स्टेट का होगा तो गोल कैप पहनेगा। इसके बाद दूसरा आ जाते हैं, इससे ऊपर की पोस्ट होती है सीनियर कांस्टेबल। देखो गाइस, सीनियर कांस्टेबल की अगर बात करें तो ये, ये है सीनियर कांस्टेबल का बैज। ये बैज इसके यहां पर लगा होता है, ठीक है, कहां पर, इसके बाजू में लगा होगा। लेकिन अगर वो सभी राज्यों का होगा, दूसरे राज्यों का होगा, तो वहां पर उसके बाजू में ऐसे करके ये दो वी बने होंगे, ये वाला, ठीक है। लेकिन अगर उसी जगह अगर वो महाराष्ट्र का है तो ध्यान रखना है बाजू में ये दो नहीं बने होंगे। उस केस में क्या होगा, उसके पास शोल्डर में ये दो स्टेप लगे होंगे पीले कलर के। तो ये डिफरेंस है अनदर स्टेट के सीनियर कांस्टेबल और महाराष्ट्र के सीनियर कांस्टेबल में। इसके बाद आ जाते हैं, इससे ऊपर की पोस्ट है head constable. Guys head constable के ये तीन स्टेप होते हैं, यहां पर ये तीन वी वाले स्टेप है। अगर बाकी सभी राज्यों का हेड कांस्टेबल है तो उसके बाजू में यहां पर इस तरीके से तीन वी होंगे।
अगर महाराष्ट्र का कांस्टेबल है तो ध्यान रखना बाजू में ये वी नहीं आपको मिलेंगे, सिर्फ महाराष्ट्र का टैग मिलेगा, लेकिन ये तीन स्टेप आपको कंधे पर मिलेंगी पीले रंग की। साथ में टोपी का भी फर्क रहता है, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है, चाहे कांस्टेबल हो, चाहे सीनियर कांस्टेबल हो, चाहे हेड कांस्टेबल हो, अगर वो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का कांस्टेबल है तो उसकी टोपी इस तरीके की होगी, और अगर वो अन्य राज्यों का कांस्टेबल है तो गोल टोपी होगी। इसके बाद हेड कांस्टेबल के बाद जो आपकी पोस्ट आती है वो आती है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इसको asi बोलते हैं। देखो असिस्टेंट सब, सब इंस्पेक्टर जो होता है इसको एक स्टार मिलता है, और साथ में एक स्टार के नीचे यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि रेड और ब्लू कलर की पट्टी होती है, यहां पर रेड और ब्लू स्ट्रिप जरूर होगी और उसके नीचे उस राज्य का नाम होगा, जैसे यहां पर उत्तर प्रदेश पुलिस लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये कौन है? ये है ASI, assistant sub inspector, sub inspector का असिस्टेंट है। इसके बाद इससे ऊपर की पोस्ट होती है SI, sub inspector. Ultimately आप ये बोल सकते हो कि बयालीस सौ ग्रेड पे पर पहली जॉब यही है। तो ये जो सब इंस्पेक्टर होता है, यहां पर आप देख सकते हो जैसे asi है, asi में बस आपको क्या करना है, यहां पर एक स्टार था, यहां पर दो स्टार हो जाएगा SI में। तो आप सब इंस्पेक्टर देख रहे हो, ये मापू से लिखा हुआ है, मतलब कि मध्य प्रदेश पुलिस लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहां पर इसी तरीके से आप यहां पर देख सकते हो उत्तर प्रदेश पुलिस, लेकिन दो स्टार है और साथ में रेड और ब्लू दोनों यहां पर स्टेप है, रेड और ब्लू दोनों स्टेप यहां पर भी है, केवल स्टार का फर्क है। इसके बाद सब इंस्पेक्टर के बाद आता है असिस्टेंट इंस्पेक्टर। देखो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन पता है लोगों को इसी में रहता है, असिस्टेंट इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर में, इनमें डिफरेंस क्या है। कई लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि असिस्टेंट इंस्पेक्टर होता भी है या नहीं होता है, या फिर कई लोग ये आपको बोलेंगे, आप बताना चाहोगे कि असिस्टेंट इंस्पेक्टर, तो लोग कई लोग बोल देते हैं कई बार कि असिस्टेंट इंस्पेक्टर नाम की कोई पोस्ट ही नहीं होती। मैं बताता हूं एक्चुअली कंफ्यूजन कहां होता है। अगर हम सभी स्टेट की बात करें, जितने भी राज्य हैं महाराष्ट्र को छोड़कर, तो सीधे वहां पर सब इंस्पेक्टर के बाद आपका प्रमोशन कहां पर होता है, इंस्पेक्टर में। मतलब महाराष्ट्र को छोड़ के हर राज्य में असिस्टेंट इंस्पेक्टर जैसी कोई पोस्ट ही नहीं है, लेकिन असिस्टेंट इंस्पेक्टर की पोस्ट सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र के अंदर है। अब अगर असिस्टेंट इंस्पेक्टर की पोस्ट की बात करें महाराष्ट्र के अंदर, तो इसको तीन स्टार मिलते हैं। अभी आपने देखा सब इंस्पेक्टर को दो स्टार थे, इसको एक स्टार और बढ़ जाएगा। लेकिन यहां पर एक फर्क है, राज्य का नाम तो लिखा रहेगा महाराष्ट्र पुलिस सेवा, लेकिन साथ में आप देख रहे हो जो दो स्टेप लगे थे रेड और ब्लू, इसके में सिर्फ एक ही स्टेप लगा होगा रेड कलर का। ये एक मेजर डिफरेंस है जो कि सबसे ज्यादा लोगों को नहीं पता होता है, यहीं पर लोग कंफ्यूज होते हैं। तो ये केवल महाराष्ट्र में होगा। इसके बाद अगर और कोई भी स्टेट है तो सीधे सब इंस्पेक्टर से वो इंस्पेक्टर ही बनेगा, असिस्टेंट इंस्पेक्टर नहीं बनेगा, only in Maharashtra. Then inspector की बात करें तो तीन स्टार इसके पास है, लेकिन ये दोनों स्टेप रहेंगी। जैसे यहां पर देखा सिर्फ एक स्टेप है असिस्टेंट में, इंस्पेक्टर में दोनों स्टेप और तीन स्टार।
इसके बाद आ जाते हैं डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। देखो यहां से बड़ी रैंक आपकी स्टार्ट हो जाती है, डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। एक चीज आपको बता दूं, DSP की अगर बात करें, जिसको डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस बोलते हैं, इनकी रैंक में जो स्टार होते हैं, पहली चीज तो ये स्टार कैसे होते हैं, व्हाइट स्टार होते हैं। इससे नीचे की जितनी भी पोस्ट अभी तक आप लोगों ने देखी है सब में येलो स्टार लगाने होते हैं। कैसे? पीले स्टार, लेकिन यहां पर व्हाइट स्टार का यूज किया जाता है। अब देखो अगर आप इनके बैजेस की बात करो तो यहां पर आप देख रहे हो एक खास तौर पर ये तीन स्टार लिखे हुए लगे हुए हैं, यहां पर सीधे राज्य का नाम लिखा हुआ है। ओके, मतलब कि कोई स्ट्रिप नहीं होगी, ना ही लाल स्ट्रिप है ना ही ब्लू स्ट्रिप है यहां पर। अब देखो यहां पर एक चीज और समझनी है, ये जो डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस होता है यही ACP के बराबर भी होता है। बस डिफरेंस क्या होता है, आप लोगों ने सुना होगा ACP assistant commissioner of police और DSP, तो DSP और ACP दोनों बराबर है। बस पता है डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस ये होता है कि लाइक मान लो ये ACP है, जैसे ये ACP है, आप देख रहे हो सेम बैज है, और ये DSP है, तो DSP से सेम बैज आपका ACP का मिल रहा है। तो दोनों सेम इंसिग्निया है, सेम कैडर है, लेकिन सिर्फ डिफरेंस इतना है कि जो ACP होता है ये आपका मेट्रो सिटीज में होता है, जैसे कि दिल्ली हो गया, हैदराबाद हो गया, मुंबई हो गया, बैंगलोर हो गया, यहां सब पर क्या है, यहां पर अगर ये तैनात होगा तो ये क्या कहलाएगा, असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस कहलाएगा। अगर ये इसके अलावा मेट्रो सिटीज के अलावा है कहीं पर तो ये क्या कहलाएगा, DSP कहलाएगा, डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। अब आप कहोगे ऐसा क्यों डिफरेंस है, मैं आपको बताता हूं। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस का मतलब होता है कि कमिश्नर का असिस्टेंट है, तो ये मेट्रो सिटीज में इस वजह से ACP कहलाता है क्योंकि मेट्रो सिटीज में ही केवल कमिश्नर ऑफिस होता है, इस वजह से मेट्रो सिटीज में जब ये जाता है तो ये ACP कहलाएगा, अदरवाइज ये क्या कहलाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ डेप्यूटी सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस कहलाएगा। नेक्स्ट इसके बाद आ जाइए, इससे ऊपर की पोस्ट होती है जिसको बोलते हैं असिस्टेंट सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। देखो बेसिकली अगर बात करी जाए असिस्टेंट सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस की, तो ये ट्रेनिंग पीरियड के दौरान का इंसिग्निया होता है। जब एक आईपीएस अधिकारी अपने ट्रेनिंग ड्यूरेशन में होता है तो फर्स्ट ईयर में उसको वन स्टार मिलता है, जैसे कि ये आप देख रहे हो ये वन स्टार, दैट मींस कि ये इनका फर्स्ट ईयर है। ओके, जब ये सेकंड ईयर में जाएंगे तो ये दो स्टार इनको मिलेंगे, और जब ये थर्ड ईयर में जाएंगे तो इनको तीन स्टार मिलेंगे। लेकिन फर्क और क्या है, तीन स्टार तो पहले भी अभी थे, आपने देखे थे ACP के भी लगे हुए तीन स्टार। फर्क यह है कि ACP के बैच के नीचे आप देख रहे हो यहां पर राज्य का नाम लिखा हुआ है, लेकिन यहां पर देखोगे इनके बैच में यहां पर आईपीएस लिखा हुआ है, तो ये आईपीएस कैडर आपका स्टार्ट हो जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहां से बैच में सिर्फ और सिर्फ आईपीएस लिखा मिलेगा आपको। इसके बाद जैसे ही ये कमीशनड होते हैं तो आप देखते हो ये क्या बनते हैं, ये एडिशनल सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस बनते हैं। अभी तक क्या थे, असिस्टेंट सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, और जैसे इनकी ट्रेनिंग पूरी होगी ये क्या बनते हैं, एडिशनल सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस। और तब इनका जो बैज है इसमें एक अशोक एम्बलम आ जाता है, ये देखिए अशोक एम्बलम और आईपीएस तो लिखा ही रहेगा। अब सब, अब जितने भी ऊपर के बैचेस होंगे सब में आईपीएस लिखा आपको मिलेगा।
नेक्स्ट है इसके बाद सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसको एसपी बोलते हैं। एसपी का कैडर जो होता है, जो इनका इंसिग्निया है ये आप देख रहे हो, एक अशोक एम्बलम होगा, एक स्टार होगा और नीचे आईपीएस लिखा रहेगा। ये देखिए, ये देखिए यहां पर। नेक्स्ट आ जाते हैं एसपी के ऊपर होता है SSP, senior superintendent of police. आपको बता दूं इसी को कप्तान भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कप्तान बोलते हैं इसको हिंदी में। तो ये जो सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होता है, दो स्टार होंगे, एक अशोक एम्बलम होगा और नीचे आईपीएस लिखा होगा। अब देखो ये जो SSP है, SSP है और साथ में डीसीपी होता है। जैसे अभी आपने देखा था कि ACP बराबर होता है किसके, यहां पर आपने देखा कि ACP आपका DSP के बराबर है, यहां पर आपने देखा था, ये देखिए DSP और ACP दोनों बराबर है। ACP आपका मेट्रोपॉलिटन एरियाज में है। उसी तरीके से यहां पर आप देखोगे, अगर हम इसकी बात करें तो यहां पर भी सेम डिफरेंस है। जो ये SSP है ये मेट्रो सिटीज को छोड़कर कहीं पर भी अगर कप्तान की पोस्ट होगी तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा SSP, senior superintendent of police. लेकिन अगर ये मेट्रो सिटीज में यही पहुंच जाता है तो ये मेट्रो सिटीज में क्या कहलाता है, डीसीपी कहलाता है, डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ पुलिस फिर ये कहलाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है जो मेट्रो सिटी है वहां पर कमिश्नर ऑफिस है, इस वजह से ये क्या कहलाएगा, डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ पुलिस। तभी आप देख रहे हो तमगे में कोई भी फर्क नहीं है, आप देख रहे हो रैंक में कोई भी फर्क नहीं है। यहां पर भी एक अशोक एम्बलम, दो स्टार और नीचे आईपीएस लिखा हुआ है, और यहां पर भी आप देख सकते हो एक अशोक एम्बलम, दो स्टार और आईपीएस लिखा हुआ है। इसके बाद इससे ऊपर की जो पोस्ट होती है इसको बोलते हैं deputy inspector general of police, जिसको डीआईजी बोला जाता है। अब ये जो डीआईजी का कैडर होता है, यहां पर आप देख सकते हो तीन स्टार होंगे, ठीक है, और साथ में एक अशोक एम्बलम होगा। इसी तरीके से ये देखिए एक अशोक एम्बलम, तीन स्टार और नीचे आईपीएस लिखा रहेगा। इतना ही नहीं, ये जो पोस्ट है यहां से व्हीकल मिलना भी स्टार्ट हो जाता है, आपको आपका पर्सनल व्हीकल मिलेगा। इसके व्हीकल की खास बात आप देख सकते हो, ये जो आपका डीआईजी होगा इसका व्हीकल है और यहां पर आप देख रहे हो इसके व्हीकल में एक स्टार है, तो व्हीकल में एक स्टार लगा होगा। अगर व्हीकल में एक स्टार लगा है तो आप समझ जाओगे deputy inspector general of police की गाड़ी है ये। और इसका कैडर तो आप यहां पर देख ही रहे हो। साथ में यहां पर फ्लैग का भी एक डिफरेंस होता है। इसका फ्लैग आप देख रहे हो ट्राइंगल शेप में होगा। अगर किसकी गाड़ी होगी, अगर गाड़ी होगी deputy inspector general of police की। इसके बाद इससे ऊपर की पोस्ट होती है जिसको बोलते हैं inspector general of police, short में इसको IG भी बोलते हैं। अब IG के आप इंसिग्निया को देख सकते हो, यहां पर एक स्टार और ये क्रॉस का चिन्ह होता है। इस क्रॉस में एक स्वॉर्ड होती है, मतलब एक तलवार होती है, और एक स्टिक होती है, डंडा होता है। ये देख सकते हो एक स्टार और एक स्वॉर्ड और स्टिक से क्रॉस बना हुआ है। अब देखो इसकी गाड़ी अगर होगी, IG की गाड़ी होगी, तो इसकी गाड़ी में दो स्टार हो जाते हैं। और साथ में अभी तक आप फ्लैग देख रहे थे, फ्लैग ट्राइंगल था, लेकिन अब फ्लैग कैसा हो जाएगा, इस शेप का फ्लैग हो जाएगा। बात आ रही है समझ? तो इसको भी इसकी पर्सनल गाड़ी मिलती है, फ्लैग का फर्क रहता है और साथ में दो स्टार होते हैं। इंस्पेक्टर जनरल के बाद जो ऊपर की पोस्ट होती है इसको बोलते हैं additional director general of police, in short इसको एडीजी के नाम से जाना जाता है। अगर इसकी बात करें तो आप देखिए यहां पर IG में क्या था, IG में यहां पर आप देख सकते हो स्टार था, लेकिन अगर हम बात करें एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ, जिसको एडीजी बोलते हैं, यहां पर अशोक एम्बलम आ जाएगा और क्रॉस आ जाएगा। ये देखिए और इसकी गाड़ी की बात करें तो इसमें एक स्टार और बढ़ जाएगा, मतलब इसमें तीन स्टार हो जाएंगे। ये देखिए तीन स्टार, और साथ में जो फ्लैग है, फ्लैग में क्या डिफरेंस हो गया, पूरा फ्लैट हो जाएगा फ्लैग। अभी तक फ्लैग ऐसा था, कटा था, अब आप देख रहे हो ये फ्लैग पूरा रेक्टेंगुलर हो गया। तो ये है assist-, assistant director general of police. इससे ऊपर की जैसे ही आप पोस्ट पे आओगे तो ये कहलाता है director general of police, DGP ये कहलाता है, ठीक है। अब देखो यहां पर अगर बात करी जाए तो DGP बेशक असिस्टेंट DGP की ऊपर की पोस्ट है, लेकिन ये जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है और साथ में assistant director general of police है, दोनों के बैज में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों का बैज एक जैसा है। मैं आपको बताऊं, पहले जो बैज हुआ करता था डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का, इसमें बीच में एक स्टार लगा होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है, इस स्टार को हटा दिया गया है, बैज दोनों एक जैसे होते हैं और ये भी तीन स्टार वाली गाड़ी से ही चलेगा और इसका, इसके पास भी यही वाला फ्लैग रहेगा। अब देखो यहां पर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और आप देख रहे हो additional director general of police में फिर डिफरेंस क्या है। आप कहोगे सर वही गाड़ी है, वही फ्लैग है, वही बैज है, फिर अंतर क्या है पोस्ट का? मैं आपको बताता हूं। एक सबसे बड़ा सवाल है कि भाई सीबीआई के डायरेक्टर ये लोग कौन होते हैं? ये जो सीबीआई वगैरह के डायरेक्टर हैं ये सब डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस ही बनाए जाते हैं। लाइक आपको पता है ये कौन है? ये ऋषि कुमार शुक्ला है। अगर मैं आपको ना बताता तो आपको पता ही ना लगता अभी तक। जैसे कि अभी आपको लग रहा था कि कोई common director general of police होंगे ये, लेकिन ये ऋषि कुमार शुक्ला है जो कि इस टाइम पे सीबीआई के डायरेक्टर हैं। और आप इनका इंसिग्निया यहां से देख सकते हो, ये एक है अशोक एम्बलम और एक यहां पर क्रॉस है। बात आ रही है समझ? तो ये जो सीबीआई के डायरेक्टर्स होते हैं ये DGP पोस्ट के ही होते हैं। इसके बाद इससे ऊपर आते हैं, देखो इससे ऊपर ये थोड़ी सी डिफरेंट पोस्ट है और ये सबसे बड़ी पोस्ट है, इससे ऊपर कोई बड़ी पोस्ट नहीं है, ठीक है। अब देखिए डायरेक्टर, इसको क्या बोलते हैं, director of intelligence bureau, IB का जो डायरेक्टर होता है ये अपने आप में फोर स्टार पोस्ट होती है, पहली चीज। दूसरी चीज यहां पर जो आपको ध्यान रखनी है, ये अपने आप में पोस्ट नहीं है, ये अपने आप में क्या है, rank है, पहली चीज, ठीक है। ये कोई पोस्ट नहीं है, क्योंकि अगर पोस्ट होगी तो ऑफिस टाइम के अकॉर्डिंग ही इसको क्या करना होगा, सर्व करना होगा, इस वजह से इसको पोस्ट नहीं माना जाता, इसको rank माना जाता है। तीसरी चीज, जो इंटेलिजेंस ब्यूरो का डायरेक्टर होता है इसकी सैलरी और स्टेटस किसके इक्वल होते हैं, गवर्नमेंट की सेक्रेटरी के बराबर होते हैं। इसके बाद जो इसका इंसिग्निया होता है वो इक्वल टू माना जाता है किसके, आर्म्ड फोर्सेस के जनरल के। मतलब जैसे कि एयर चीफ मार्शल हैं <clears throat> राकेश कुमार भदौरिया, उसी तरीके से आप देख रहे हो एडमिरल है हमारे करमवीर सिंह, और जो हमारे आर्मी जनरल हैं मुकुंद नरवणे, उनके बराबर की ये पोस्ट है, ठीक है। तो जैसे इस टाइम पे हमारे डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो कौन है, ये है अरविंद कुमार। ये जम्मू कश्मीर के स्पेशलिस्ट रह चुके हैं, जम्मू कश्मीर ऑपरेशंस के आठ साल का इन्हें एक्सपीरियंस है फील्ड ऑपरेशन का। तो अब जाकर ये इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर बने। तो ध्यान रखिएगा इनकी पोस्ट कैसी है, इनकी पोस्ट फोर स्टार पोस्ट है, लेकिन अगर देखा जाए तो यूनिफॉर्म के अकॉर्डिंगली इनकी पोस्ट नहीं है, लेकिन इन, इनका इंसिग्निया जो है वो बहुत हाई है, इनके आर्म्ड फोर्सेस के जनरल के बराबर का इनका इंसिग्निया है। इस पोस्ट पे अजीत डोभाल साहब भी पहले सर्व कर चुके हैं। तो ये सारी पोस्ट थी जिसके तहत मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप पहचानोगे। उम्मीद करता हूं आपको मैं बेहतर बता पाया हूं, बहुत ही सिंपल तरीके से यहां पर बता पाया हूं। कोई भी कंफ्यूजन है तो आप दोबारा मुझसे पूछ सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिख के मैं आपको आंसर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करो यार, ठीक है, और इसको शेयर करो। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. और आप यहां से देख सकते हो ssc लीजेंड स्टार्ट हो रहा है 15 मई से, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। 6000 फीस है, अगर आप वरुण ट्रिपल सेवन कोड का यूज करोगे तो आपको फीस पड़ेगी 5400 की। अभी नहीं तो कभी नहीं, सोचना किस बात का, ssc होना ही होना है, एग्जाम होना ही होना है, बहुत ज्यादा डिले नहीं होगा। आप देख रहे हो धीमे धीमे करके लॉकडाउन खुल रहा है, तो इस बैच को जरूर पकड़ो, क्योंकि यहां पर आप देख रहे हो सारे टॉप एडुकेटर ही आपको पढ़ा रहे हैं, तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बैच जाने वाला है। 15 मई को मिलते हैं अगर आप इसे ज्वाइन करते हो तो। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye.